आप स्कूल बनाने का सोच रहे हैं, स्कूल कंस्ट्रक्ट करने का सोच रहे हैं और सोच रहे हैं कि कौन सा layout ठीक रहेगा, बिकॉज आपने बहुत सारे layout देखे होंगे डिफरेंट डिफरेंट स्कूल्स के, यूनिवर्सिटीज़ के, कॉलेज के। सोच रहे हैं कि आप अपने स्कूल के लिए कौन सा layout फॉलो करें स्कूल के डिज़ाइन और आर्किटेक्चर में, राइट। सो इस video में कवर करूंगा मैं अलग अलग कौन से कौन से लेआउट्स हैं और उनके advantages और disadvantages क्या क्या होते हैं, so that you can make an informed decision. आप अपने आर्किटेक्ट के साथ बैठ के बात कर सकते हैं कि आपको कौन सा layout यूज करना चाहिए अपने स्कूल कंस्ट्रक्शन के लिए। <clears throat> My name is Amol Arora, I am the managing director of Shemrock and Shenford Group of Schools. We are on a chain of more than 600 play schools, primary schools और secondary schools for India, Nepal and Bangladesh में, और uh, we are in 29 states, 7 union territories and 3 countries, opening one school every week. So experience है, हर तरह के स्कूल्स देखे हुए हैं, खोले हुए हैं। सो I thought मैं कुछ अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगा ताकि आप भी अपना स्कूल बनाएं। अगर आप फ्रेंचाइज ले रहे हैं तो ऑब्वियसली वो सारी गाइडेंस आपको मिल जाएगी, बट अगर आप फ्रेंचाइज नहीं ले रहे, अपने आप करना चाहते हैं, तो आपको इस video से ज़रूर आपको हेल्प मिलेगा। So let's get into it. सबसे पहला जो है linear layout. Linear layout वो है जो आपने अक्सर गवर्नमेंट स्कूल्स में देखा होगा, स्ट्रेट लाइन में है जो बिल्डिंग्स होती हैं। इसका एडवांटेज क्या है कि सिंपल है, कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन कम हो जाता है। अब बच्चों के लिए ट्रैवल करना, जो क्लासेस ढूंढना, सब कुछ नेविगेट करना बहुत ईजी रहता है। बट आपस में कोलैबोरेशन और इंटरेक्शन की स्पेसेस नहीं, सब एकदम दूर दूर हो जाते हैं और थोड़ा बोरिंग हो जाता है, बिकॉज एक कॉरिडोर में बच्चे चल रहे हैं, तो it's not a very appealing design. वो यहाँ ठीक है, आपको जहाँ पर आपको लगता है कि आपके पास एक पतला स्ट्रेच ऑफ लैंड है, आप आपके पास स्पेस एक ही डायरेक्शन में है, तो आप वहाँ linear layout ले सकते हैं, बट थोड़ा ट्रेडिशनल लगेगा स्कूल को। और अगर वहाँ करना है कि आपको ऐसी building है जहाँ पर आपको माथा बड़ा करना है, उसकी लुक बड़ी करनी है, तो वहाँ पर आप linear design भी ले सकते हैं। Another one is cluster design. Cluster design में क्या होता है कि आप अपने अराउंड क्लासरूम्स, अराउंड सब्जेक्ट्स आप क्लस्टर्स बना लेते हैं, आप छोटे ग्रुप्स बना लेते हैं क्लासरूम्स के। सो, इसमें आप सब्जेक्ट वाइज, जैसे मैंने कहा साइंस का अलग हो सकता है, कॉमर्स का अलग हो सकता है, आप मिडिल स्कूल प्राइमरी का अलग अलग कर सकते हैं। uh, इसमें एडवांटेज ये है कि ज़्यादा कोलैबोरेशन हो सकता है, बच्चे आपस में एक कम्युनिटी की तरह रहते हैं। जो उस, उस पार्ट का, उस एज ग्रुप के बच्चे हैं, उनको बड़े बच्चों छोटे बच्चों से इंटरेक्शन इतनी ज़रूरत नहीं होती है, उनको अपनी एज ग्रुप से चाहिए होती है और अपने सब्जेक्ट से चाहिए होती है। साइंस वालों को साइंस से चाहिए होता है। तो अगर ऐसा आप चाहते हैं तो then cluster layout is pretty good. थोड़ा सा इसमें बिकॉज क्लस्टर्स में आप बना रहे हैं तो cost of construction definitely it goes up and थोड़ा सा उसमें एडिशनल स्पेस छोड़नी पड़ती है। तो अगर आपके पास स्पेस ज़्यादा है और आप को स्पेस की कमी नहीं है, so cluster layout is a good way of ensuring कि एक कम्युनिटी टाइप फीलिंग आती है बच्चों में, एक सेंस ऑफ बॉन्डिंग आती है। So you can think of that. Third is I would talk about is courtyard type layout. Courtyard में क्या होता है कि जैसे हम अक्सर घरों में देखा जाता है कि एक, एक आंगन के आसपास कमरे बना दिए, तो आपने एक courtyard बना दिया एंड उस उससे बनाता है। उससे क्या होता है कि बच्चों को, बिकॉज courtyard है बीच में, तो इंडोर आउटडोर कनेक्शंस अच्छे रह जाते हैं, एक इंक्लोज प्रोटेक्टेड स्पेस लगती है और natural light अच्छे से, बिकॉज आपका courtyard है तो natural light आपके बाहर विंडो से भी और अंदर courtyard के थ्रू भी क्लासरूम जाते हैं, तो एक वेल लिट इन्वायरमेंट अच्छा प्लेजेंट इन्वायरमेंट लग जाता है। बट इसका जो डिसएडवांटेज भी है कि वो कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है बिकॉज अगेन आप courtyard जैसे cluster में भी आप courtyard बना रहे हैं तो आपकी uh, जो एक्सटर्नल वॉल की जो रिक्वायरमेंट्स है वो ज़्यादा कॉस्ट बढ़ जाती है। और थोड़ा security का भी ध्यान रखना पड़ता है courtyard में भी और cluster में बिकॉज बच्चे कहाँ से कहाँ घुस रहे हैं मेंटेन करना बहुत मुश्किल है। जहाँ पर आप सिंपल layout लेते हैं तो बच्चों को कंट्रोल करना कि एक एज ग्रुप के बच्चे दूसरे एज ग्रुप पे ना जाएं, बाहर के लोग ना आए, विजिटर्स मिक्सअप ना हो, तो थोड़ा सा ईजियर होता है मैनेज करना। बट इन जो जहाँ पर जितना ही कॉम्प्लेक्सिटी आती है उतना ही मैनेज करना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है। फोर्थ होगा L shaped layout. L shape layout जैसे एल लेटर एल होता है। अगेन डिपेंडिंग आपका आपका जो लैंड है, आप कैसे प्लानिंग कर रहे हैं, ग्राउंड कहाँ चाहते हैं, आपका जो प्लॉट है उसकी dimensions क्या है। सो अगेन उसको एक बिकॉज कॉर्नर्स नॉर्मली वेस्ट होते हैं school के, और तो कॉर्नर को यूटिलाइज करने के लिए L-shaped layout बहुत अच्छा होता है। और इसमें natural light और उसका एक बैलेंस है, थोड़ी सी कम्युनिटी फीलिंग भी आ जाती है कि सब ऐसा नहीं कि एक स्ट्रेट लाइन में है, बट द सेम टाइम एक एफिशिएंट यूज ऑफ स्पेस भी है इसमें। और मॉनिटरिंग वगैरह काफ़ी ईजी होती है बिकॉज सबको सब, सब सारी building को एक दूसरे को पे नज़र है। तो अगर आप फ्लैट हैं तो किसी को किसी पे ध्यान नहीं, जब ऐसे हो जाता है तो एवरीबडी कैन मॉनिटर। तो इसमें एडवांटेज कोई भी है कि आप फ्यूचर में आप you know you when you want to supervise monitor, तो आपकी जो कॉस्ट ऑफ मैन पावर थोड़ी कम हो जाती है। तो एक बैलेंस अप्रोच है बिटवीन लीनियर्स, थोड़ा सा मोर इनोवेटिव है। बट इसको कल को आपको एक्सपैंड करना है, चैलेंजिंग आएगा बिकॉज ऑलरेडी आपने एक एल बना चुके हैं तो उसके आगे you know layouts बनाना थोड़े मुश्किल हो जाते हैं बिकॉज आपने सपोज ऐसे बना दिया, यहाँ पर प्रिंसिपल रिसेप्शन एरिया बना दिया, अब यहाँ यहाँ building नहीं बना सकते, रिसेप्शन तो आपने यहाँ बना दिया। सो एक्सपेंशन में थोड़ा चांसेस आता है और बहुत बड़े schools के लिए ये रिकमेंडेड नहीं है इस वजह से, जहाँ बहुत कैपेसिटी पे जाने वाले हैं, तो छोटे schools के लिए L shape is good enough. L के बाद फिर एक और भी जब अल्फाबेट्स की बात ही कर रहे हैं तो एक यू शेप बात भी कर लेते हैं। ये भी आप अक्सर आपने देखा होगा। यू शेप में क्या है, एक सेंट्रल courtyard है, बट बजाय चारों तरफ से थ्री थ्री साइड से बनाया जाता है। अगेन इसमें जो courtyard का बेनिफिट है कि natural light दोनों तरफ से आ रही है, दैट्स ऑलवेज देयर. एंड उसमें जो एडवांटेज है ओवर courtyard इज कि आपका पूरी building जब यू शेप है तो आपको जो security के लिए पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा है बिकॉज आप मॉनिटर कर सकते हैं, building के जो एंट्री और एग्जिट पॉइंट्स हैं वो लिमिटेड रहते हैं। बट अगेन इसमें थोड़ी कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन बढ़ जाती है बिकॉज आप यू शेप में बना रहे हैं, और बीच में जो जो बीच का जो एरिया है उसमें थोड़े से लैंड यूज वेस्ट का या यूटिलाइज करना, बिकॉज उस उस बीच वाले एरिया को मैंने अक्सर देखा, कई लोग, कई आर्किटेक्ट्स को देखा मैंने वहां पर स्विमिंग पूल बना देते हैं और वो स्विमिंग पूल इतना नॉइजी होता है बच्चों के लिए, प्लस गर्ल्स हैं बॉयज हैं सब, तो ऊपर से सब देख रहे हैं। सो प्लीज जब courtyard बनाना है तो बहुत ध्यान से सोचिए कि courtyard का यूज कैसे करने वाले हैं, बिकॉज अगर आपकी लैंड सफिशिएंट है फिर तो आप उसको प्लेग्राउंड बनाएंगे तो बच्चे जब वहां पर खेलेंगे या स्विमिंग पूल यूज करेंगे या इवन आप असेंबली भी करेंगे वहां पर स्टेज अगर courtyard बनाएंगे तो ये सोचना होगा उस टाइम पे पूरा school डिस्टर्ब होगा। So you have to plan these things कि जो जो courtyard को सिर्फ देखने में नहीं उसकी functionality को जरूर देखिए जब भी आप school का आर्किटेक्चर करें, बिकॉज कई बार आर्किटेक्ट्स को डिजाइन समझ आता है, उनको functionality इतनी समझ नहीं आती, तो वहां पर आपको एक्सपीरियंस आपको चाहिए होगा। देन जब अल्फाबेट्स की बात करें, एक और अल्फाबेट layout भी आता है जो कि एच शेप्ड, अगेन वो उसमें दो courtyard यू शेप का डबल मान लीजिए, बैक टू बैक बना लीजिए। तो उसमें थोड़ा एडवांटेज क्या है कि अगर आपने building को एक बड़ा यू की बजाय आप दो पार्ट्स में स्प्लिट करना चाहते हैं बाय Again could be grade levels के जूनियर्स के लिए अलग बन जाए, उनका लुक एंड फील अलग हो, बड़े बच्चों के लिए अलग हो जाता है। और बजाय कि बहुत बड़ा एक courtyard बनने के लिए आपने courtyard को दो पार्ट्स में स्प्लिट कर दिया है। और natural light ventilation दोनों में क्रॉस ventilation इसमें बहुत अच्छी रहती है। बट थोड़ी सी कॉस्ट अगेन कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ने से थोड़ी सी कॉस्ट, जितनी कॉम्प्लेक्स करोगे उतनी कॉस्ट थोड़ी बढ़ेगी बढ़ेगी। और छोटे बच्चों को एक बार कंफ्यूजन होती है कहाँ जाना है थोड़ा सा, बाकी otherwise it's a good layout, H shape layout, I think U shape से बेटर है, but again case to case depend करते हैं। ऐसी अल्फाबेट्स में एक और अल्फाबेट बन जाती है ई शेप, अगेन जैसे ई होता है ऐसे ऐसे ऐसे, सो ये भी एक यू का एक फॉर्मेशन है, बजाय बड़ा यू का हम ऐसे करने के बजाय हम, हम ई शेप में कर जाते हैं। तो उसमें भी अगेन आप स्प्लिट कर सकते हो अपने कैंपस को बाय एज ग्रुप्स के जूनियर सीनियर के बीच में। अगेन natural light ventilation दोनों अच्छे हैं। Uh, थोड़ा सा अगेन uh, वही जो चैलेंजेस हैं कि थोड़ा सा कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ने, थोड़ी सी कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन बढ़ जाती है, और जो लैंड है फिर आपने courtyard जब बनाया ही है बीच में तो थोड़ी सी अगर मैं वर्ड यूज़ करूँ वेस्ट होती है, बिकॉज उसको उतना ऑप्टिमली नहीं यूज़ कर सकते। अगर वही लैंड building से हट के है फिर आप उसको जैसे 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 मर्जी यूज़ कर सकते हैं, आप उस पर नॉइजी एरिया हो सकता है, बच्चे स्विमिंग पूल यूज़ कर सकते हो, प्ले ग्राउंड यूज़ कर सकते हो। बट अगर प्ले ग्राउंड courtyard में बन गया तो जब बच्चे खेलेंगे बाकी सारा स्कूल डिस्टर्ब होता है। एक और क्रिएटिव layout है, is is called the circular layout, आजकल चल रहा है कि राउंड building बनाने में उसमें वेस्टेज बहुत होती है, देखने में बहुत अच्छा होता है बट कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन बहुत होती है, और प्लस क्लासरूम्स को भी फिर आपको अकॉर्डिंगली राउंड करना पड़ता है, तो वेस्टेज बहुत होती है क्लास के अंदर, बिकॉज फर्नीचर तो हमारा रेक्टेंगुलर है। So it's just very appealing, अगर आपको अच्छा लगता है कि एक अपीलिंग वो लुक चाहिए तो definitely you should go in for it. और उसमें बिकॉज वो राउंड है तो जो जो सन का जो रेज ऐसे जाती हैं तो हमेशा कुछ किसी न किसी पार्ट ऑफ building में लाइट आती रहती है। तो कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन का ध्यान रखना है आपको, बेसिकली इसमें ये करना है। और इसमें अगर एक बार राउंड बन गया उसको फ्यूचर में एक्सपैंड करना बड़ा मुश्किल है, बिकॉज उसके आसपास आपने लैंड ले लिया सपोज फ्यूचर में, बिकॉज ये सब चीज़ें सोचनी पड़ती हैं कि फ्यूचर में जब स्कूल एक्सपैंड होगा, आज आपके पास लैंड इतनी है, हो सकता है आप साथ वाली लैंड भी खरीदें अगर आपका स्कूल अच्छा चलेगा, तो उस टाइम पे एक्सपेंशन कैसे होगा। तो आपने राउंड बना दिया, एक राउंड building इमेजिन कीजिए, तो उसके बाद एक्सपेंशन के चांसेस बहुत मुश्किल हो जाते हैं, तो उसको आगे एक्सटेंशन बनाना बहुत मुश्किल होता है। तो जस्ट थिंक ऑफ दिस, अगर बट विजुअली अपीलिंग लोग करते हैं कि बिकॉज देखने में अच्छा लगता है। एक ग्रिड टाइप layout बन बना सकते हैं जिसमें एक मॉड्यूलर डिजाइन बनाते हैं, जहां पर आप हो सकता है ग्रिड बाय ग्रिड कंस्ट्रक्शन करें, तो आपको लगता है कि building आपको फेजेस में बनानी है तो ग्रिड बाय ग्रिड भी बना सकते हैं। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग होता है बच्चों के लिए, बट एक उसमें आप, आप ओवरऑल ग्रिड बनाते हैं, उसमें ब्लॉक्स अलग अलग कंस्ट्रक्शन बाय फेजेस बना रह, रहते हैं। अगेन इसमें एरिया थोड़ा वेस्ट होता है, इसमें एरिया काफ़ी यूटिलाइज होता है, थोड़ा क्रिएटिव इसमें आर्किटेक्ट चाहिए ऐसे डिज़ाइन को पुल ऑफ करने के लिए, हर आर्किटेक्ट इसको पुल ऑफ नहीं कर सकता। एंड ऑफकोर्स जो जहां तक आप प्लान किया है ग्रिड वहां तक तो अच्छे बनेगा, उसके बाद एक्सपेंशन में हमेशा चैलेंज आएगा। सो ये सोच के चलना होगा कि अगर ग्रिड शेप डिजाइन बना रहे हो तो आपका जो फाइनल कैंपस है, जितना आप सोचते हैं कि फुल कैपेसिटी का स्कूल बनने वाला है, उतना आप ऑलरेडी उस उस ग्रिड में ज़रूर कवर कर लें, बिकॉज बाद में एक्सटेंशन करना ग्रिड के साथ बहुत चैलेंजिंग होता है। जैसे मैंने कहा this is this requires a very talented architecture, और आर्किटेक्ट ऐसा चाहिए जो बहुत डिटेल ओरिएंटेड हो, बिकॉज ग्रिड में क्या है, इट्स नॉट जस्ट कि लुक एंड फील, आपकी functionality, आपका रिसेप्शन एरिया, आपके अकाउंटेंट्स, आपकी लैब्स, वो हर चीज़ मैच करनी चाहिए। So it's it's a very tricky one, but बनता है तो अच्छा लगता है। uh, उसमें फिर कोर्टयार्ड्स क्रिएट कर सकते हो। It's just a very very creative way of designing a school. और वैसे ही और उसका एक डिफरेंट वर्जन जिसको मैं कहूँगा कैंपस स्टाइल layout भी हो सकता है। आप टेंथ है जो कि मैं कहूँगा कैंपस स्टाइल layout, उसमें क्या होता है कि आप कैंपस स्टाइल layout में आप अलग अलग जोन्स बना लेते हैं स्कूल्स के। तो it's like school with many schools in it. जैसे यूनिवर्सिटी में कैंपसेस होते हैं कॉलेजेस के, तो वैसे आप कैंपसेस बना देते हैं। तो उसमें क्या है कि पूरा आपस में कोलैबोरेशन के लिए अच्छा हो जाता है ये। This is a bit like courtyard, but again आप कैंपस स्टाइल layout में डिफरेंस क्या है कि हर कैंपस अलग हो सकता है। नॉर्मली जब हम हम लोग cluster वाले में लेते हैं तो हम एक ही cluster के डिफरेंट वेरिएशंस बनाते हैं, बट कैंपस layout में क्या होता है, हर कैंपस को फ्रॉम स्क्रैच स्टार्ट किया जाता है एज इफ कि उनकी रिक्वायरमेंट क्या है। सपोज आप सीनियर सेकेंडरी क्लासेस के लिए स्कूल क्लासेस सोच रहे हैं साइंस के लिए, तो साइंस वालों को क्या रिक्वायरमेंट होने वाली है, the labs are there, but वो कौन से फ्लोर पे होनी चाहिए। So you start from scratch. तो जो KG block pre primary wing है उनकी क्या रिक्वायरमेंट्स है, तो आप उनके लिए स्क्रैच से स्टार्ट करते हैं। तो एक कैंपस और दूसरे कैंपस में कोई सिमिलैरिटी नहीं है। So again cost of construction बढ़ जाती है, क्रिएटिविटी अच्छी चाहिए होती है, इसमें आर्किटेक्ट की जो स्किल सेट्स हैं वो ज़्यादा चाहिए होते हैं। इसमें आप हर एज ग्रुप के हिसाब से उनके रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से स्कूल बना सकते हैं। सो डेफिनेटली जो लर्निंग एक्सपीरियंस है बच्चों का डेफिनेटली अच्छा है, but it it is challenging. But अगर पुल ऑफ हो जाए तो बहुत अच्छा layout लगता है। बट अगेन एरिया वेस्ट होता है जैसे कह सकते हैं, बिकॉज इट्स नॉट, तो जहाँ सिटीज़ वगैरह में जहाँ पर लैंड कॉस्ट बहुत ज़्यादा होती है वहाँ थोड़ा सा इसको जो जहाँ जितना क्रिएटिव होते आएंगे तो आपके आर्किटेक्ट को भी उतना ही क्रिएटिव होना पड़ेगा, टैलेंटेड होना पड़ेगा, बिकॉज सिटीज़ में खासकर जहाँ पर लैंड की वैल्यू बहुत ज़्यादा है तो आपको एक एक इंच की प्लानिंग करनी पड़ेगी। तो that's why you know franchise में एडवांटेज क्या होता है, we sit with the architect, उनका प्लानिंग करते हैं, आर्किटेक्ट्स को डिजाइन समझ आता है, आर्किटेक्चर समझ आता है, लुक्स, एलिवेशन सब समझ आता है, बट functionality में उतना एक्सपीरियंस नहीं जितना जो प्रैक्टिशनर्स है जो ऑलरेडी स्कूल चला रहे हैं। तो हम थर्टी ईयर्स से स्कूल चला रहे हैं, सो वी एकदम जब हम बोलते हैं कि ये चीज़ ऐसे नहीं ऐसे नहीं, तो आर्किटेक्ट से काफ़ी डिबेट्स होती हैं, बट अल्टीमेटली functionality इंपॉर्टेंट होती है, लुक्स थोड़ी सेकेंडरी हो जाती है स्कूल में। सो ये सब चीज़ों का ध्यान रखा जाता है। तो और जब आप layout कैसे चुने तो आपको सबसे पहले लैंड का dimensions, आपको लैंड है कितनी, आपको ये देखना है। आपको अपने स्कूल की गोल्स एंड फिलोसफीज को बताना है कि आपकी आप करना क्या चाहते हैं, उस हिसाब से आर्किटेक्चर बनाइए। नॉर्मली लोग building बनाते हैं फिर सोचते हैं कि अब हम कैसा स्कूल बनाना चाहते हैं, vision क्या है हमारा, curriculum कैसा होने वाला है, सिस्टम क्या होने वाला है। तो ये सब पहले ही प्लान करके ही आपको आपके आर्किटेक्चर से पहले ही ये vision को पहले लेके चलिए। Then you also have to consider the local climate, environment, जो धूप का है।
मैंने ऐसे ऐसे स्कूल्स देखे जब बिल्कुल ग्लास की building बना दी है मॉल जैसा और बिल्कुल सन फेसिंग बना देते थे। एंड वो जो ओनर्स थे कह रहे सर पता नहीं हमने आर्किटेक्ट को बोला कि मॉल जैसा बनाना। मैंने कहा मॉल जैसा क्यों बनाना है, मॉल मॉल है, ये स्कूल मॉल थोड़ा ना होता है। तो उन्होंने ग्लास फसाड बना दिया और ग्लास का जो डायरेक्शन है वो सन फेसिंग बना दिया, तो वो इतनी हीटअप हो जाती है, उनकी एयर कंडीशनिंग कॉस्ट इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि उनको पूरा का पूरा तोड़ना पड़ा। सो, जो आप, जो आप एनवायरनमेंट को देख के आप और अपनी कॉस्ट को देख के, because देखिए सेंट्रल एयर कंडीशनिंग अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं, आप वहाँ के पेरेंट्स अफोर्ड कर सकते हैं तो ठीक है, बट that doesn't mean कि आप ऐसे ग्लास का फसाड बना दो जो कि आपकी एक एसी कॉस्ट ही बहुत बढ़ जाए। सो नेचुरल जहाँ पर कॉस्ट इफेक्टिव बनाना है तो वहाँ पर natural ventilation, उनका जो नेचुरल कूलिंग सिस्टम्स को आप देखो कैसे कूलिंग कर सकते हैं कि building कूल भी रहे without air conditioning as well. तो देयर इसमें that's why I tell people कि जो आर्किटेक्ट की जो फीस है उस पर कॉम्प्रोमाइज मत कीजिए। आप करोड़ों रुपए अपनी building बनाने वाले हैं, अ फ्यू लाख रुपीज आर्किटेक्ट को अच्छा दीजिए, हायर गुड आर्किटेक्ट, वही आपके स्कूल के सक्सेस और फेलियर का डिफरेंस बन सकता है। सो हायर गुड आर्किटेक्ट्स, अगर आप हमारे साथ फ्रेंचाइज लेते हैं तो we have a panel of good architects जो आपको रिकमेंड करेंगे, आप उनसे ओवरऑल डिजाइन बनवा सकते हैं। और बाकी अगर आप किसी रूरल एरिया में है, स्मॉल टाउन में है, तो ओवरऑल कॉन्सेप्ट उनसे बनवा सकते हैं और डिटेल्ड जो है, जो फॉलोअप के लिए डिटेल्ड ड्राइंग्स वगैरह वो अपने लोकल आर्किटेक्ट से बनवा सकते हैं। उससे क्या होता है कि आपकी लुक एंड फील, आपकी functionality आपके एक सीनियर आर्किटेक्ट से आ गया जो कि जो एक नेशनल लेवल ऑफ आर्किटेक्ट है, और आपकी जो डिटेल लाइजनिंग वगैरह वो सब आपके लोकल आर्किटेक्ट कर लेगा। तो उससे कॉस्ट और बेनिफिट का पूरा एडवांटेज, आपको ट्वेंटी परसेंट कॉस्ट में आपको एट्टी परसेंट से ज़्यादा आपको बेनिफिट मिल जाएगा। उसके बाद आपको ये भी देखना है कि आप जब आप, कि आपको फ्यूचर layout, जैसे मैंने कहा कि एक्सपेंशन क्या-क्या होने वाला है। जैसे अब हम कई बार क्या होता है, लोग कहते हैं हम तीन एकड़ लैंड ले लिया है, बट फ्यूचर में वो ये नहीं प्लान करते कि हमें आगे भी तो एक्सपैंड करना हो सकता है, हो सकता है हमारा स्कूल चलेगा अच्छा तो हम साथ वाली लैंड भी लेंगे। लोग बोलते हैं कि हाँ सर हमारा प्लान है, फिर मैं बोलता हूँ कि अगर, अगर प्लान है तो building को आज ही ऐसा डिजाइन करो कि जब फ्यूचर में एक्सपैंड करेंगे आप, so you'll be able to expand the building naturally, अजीब नहीं लगेगा। ऐसा कि दो अलग अलग बिल्डिंग्स को आपस में जबरदस्ती जोड़ा नहीं होना चाहिए। प्लानिंग पहले से करो, डिजाइनिंग अभी करने की जरूरत नहीं है, बट प्लानिंग तो अभी से करो। सो प्लान विद that कि फ्यूचर में क्या क्या होने वाला है। ऑल्सो लुक, you know, जब आप school building बनाने से पहले लोग क्या करते हैं, सिर्फ आर्किटेक्ट से बात करते हैं कि जी मुझे building बनवानी है, तो आप शुरू में ही अपने जो एजुकेशन कंसल्टेंट है, फ्रेंचाइजर है, जो प्रिंसिपल्स है, स्टाफ है, जितने लोगों को आप इन्वॉल्व कर सकते हैं जिनको एक्सपीरियंस है स्कूलिंग का, और या फिर अगर नहीं होगा तो एटलीस्ट वो आर्किटेक्ट लो जिसने कम से कम दस बारह स्कूल बनाए हों, because उनको फिर functionality की समझ आनी शुरू हो जाती है। Because सिर्फ जिसने एक, एक institution बनाया है, जिसने कोई और स्कूल नहीं बनाया बट वैसे इंस्टीट्यूशन बनाए हैं, वो फिर भी उनको चैलेंज आएगा, बट उनको फिर भी एक्सपर्टीज चाहिए। जिन्होंने institution नहीं बनाया, प्लीज ऐसे आर्किटेक्ट को स्कूल का प्रोजेक्ट मत दीजिए। जिन्होंने आपकी कोठी बनाई है, घर बनाया, वो और स्कूल में बहुत डिफरेंस है। नॉर्मली मैं कहूँगा हर एक आर्किटेक्ट के, बट नॉर्मली आर्किटेक्ट के लिए बहुत बड़ा चैलेंज होता है from to go from a कोठी टू अ स्कूल। बहुत तो मैंने देखा लोग जो जो कई बार रिटेल में बहुत एक्सपर्ट होते हैं बट वो स्कूल अच्छे नहीं बनाते बिकॉज उनकी माइंडसेट वैसे ही वो डिटेल ओरिएंटेड नहीं हो पाते। सो, आपको आर्किटेक्ट चुनने में ये भी देखना कि वो कितना डिटेल ओरिएंटेड है कितना डीप तक जाते हैं बिकॉज पेपर पे प्लानिंग करने में टाइम लगाने में कोई हर्ज नहीं है। बट एक बार बिल्डिंग बन गई उसको बाद में तोड़ा फोड़ी करना और उस पर आपने सपोज आपने security का ध्यान नहीं रखा तो आपको वहां पर एक एक्स्ट्रा गार्ड खड़ा करना पड़ेगा। एक्स्ट्रा गार्ड की सैलरी आज सपोज पंद्रह बीस हजार रुपए है तो इमेजिन करो क्या ओवरऑल लॉन्ग टर्म में कितना अगर कॉस्ट आ जाएगी। और यही चीज़ अगर प्लानिंग कर ली जाती है तो वहाँ एक गार्ड का जरूरत नहीं पड़ती बिकॉज जो आपके आर्किटेक्चर है उसका सिस्टम ही ऐसा होता कि बच्चों की सेफ्टी वहां पर ध्यान रखा जाता। सो जो बसेज आएंगी उन, उनसे बच्चों ने उतरना है तो किस डायरेक्शन में उतरेंगे, जो विजिटर्स आएंगे, जो पेरेंट्स फीस पे करने आएंगे वो कहाँ जाएंगे, कहाँ से पेमेंट होगा, पेमेंट जो आएगा वो अकाउंटेंट लेगा, अकाउंटेंट फिर किसको कैश देता है। सो ये सब चीज़ों की प्लानिंग आपको सारी डे वन से करनी पड़ेगी। जो विजिटर्स आएंगे उनके वॉशरूम्स कहाँ होने चाहिए, जो विजिटर्स हैं वो क्लासरूम बच्चों को डिस्टर्ब ना करें। सो हर पर्सन जो भी स्कूल को यूज करेगा, जो जो छोटे बच्चे हैं किंडरगार्टन के, जो प्राइमरी के बच्चे हैं, उनके आपस में मिक्सअप ना हो, सेकेंडरी वालों बच्चों के मिक्सअप नहीं होने चाहिए, उनके वॉशरूम्स अलग होने चाहिए। सो उनका आपको जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं स्कूल के, टीचर्स, स्टूडेंट्स, विजिटर्स, आप सबकी आपको रूट प्लानिंग करनी पड़ेगी, उनके उनकी क्या क्या रिक्वायरमेंट है, कब कब इस बिल्डिंग को यूज करेंगे और उनका उनका उनके लिए ईजी एक्सेस होना चाहिए। तो राइट फ्रॉम टीचर्स में भी आपको फिर एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं, जो नॉन टीचिंग स्टाफ है, जो प्रिंसिपल है, आप सबका आपको तो स्कूल डिजाइन करना सिर्फ ये नहीं कि कमरे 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 बना दिए और प्रिंसिपल का एक ऑफिस बना दिया, ये बहुत ही लेजी layout है। थोड़ा सा प्लानिंग कर लेंगे तो आपका स्कूल जो एक जो आई थिंक जनरेशन के लिए बनना चाहिए तो एक अच्छा layout बन जाएगा। उसके बाद आपको जैसे मैंने कहा कि आप लोगों एक्सपर्ट्स को इन्वॉल्व कीजिए और उनसे पूछिए because they also give you expertise on the budget, because budget बहुत इंपॉर्टेंट है। अल्टीमेटली आप अपना बजट ओवरशूट कर देंगे तो पूरा प्रोजेक्ट प्लानिंग खराब हो जाएगी, बिकॉज आपको हो सकता है अपने फंड्स अरेंज किया स्कूल के लिए, अपने बिल्डिंग में अगर ओवर स्पेंड कर दिया, कुछ लोग शौक शौक में कर देते हैं, तो आपकी वर्किंग कैपिटल में से वो निकलना शुरू हो जाएगा, बिकॉज आपको आपका जो स्कूल है डे वन पे तो, तो आप अपना खर्चा नहीं निकाल पाएंगे। शुरू में जब स्कूल खोलेगा दो तीन साल बाद जाके ब्रेक इवन पहुंचेंगे, तो तब तक के लिए आपको पैसा चाहिए होगा वर्किंग कैपिटल। अगर आपने ओवर स्पेंड कर दिया अपने स्कूल बनाने में तो आपकी वर्किंग कैपिटल कम हो, हो जाएगी। और ये ना हो कि कई स्कूल में देखा है जहां पर वो स्कूल लॉन्च किया, स्कूल ग्रो ठीक कर रहा था, बट बट अपने ब्रेक इवन पहुंचने से पहले उनका कैश खत्म हो गया। जैसे ही कैश खत्म हुआ, सैलरीज नहीं दे पाए, टीचर्स छोड़ गए, बच्चे छोड़ गए, it became a complete chaos और अल्टीमेटली उनको स्कूल बेचना पड़ा। सो डोंट डू दैट. अपने बजट को स्ट्रिक्टली फॉलो करें तो सबको जो भी आपके एक्सपर्ट्स हैं उनको बोलो कि सर इस बजट में हम करना हैं, within that budget the architect will definitely suggest कि कौन सा layout आपके लिए अच्छा रहेगा। और सेफ्टी और security का सबसे ऊपर ध्यान रखना है, एजुकेशन से भी ऊपर safety and security. We seen that Covid में क्या हुआ, सेफ्टी पहले एजुकेशन बाद में। सो आपको बच्चों की सेफ्टी और security, बिकॉज एक भी इंसिडेंट आपके years and years of reputation को हर्ट कर सकता है। सो प्लीज जितने भी कोशिश कीजिए जो जो safety security of course cameras आप लगाएंगे, बट जितना नेचुरल लाइन ऑफ साइट रहेगा कि जब टीचर्स हैं, जो स्टाफ रूम है वो उन, उनको सबको दिखना चाहिए, जो फ्लोर कोऑर्डिनेटर है उसकी उसको पूरा फ्लोर दिखना चाहिए, जो प्रिंसिपल है उनको मैक्सिमम कैंपस दिखना चाहिए। सो स्कूल के अंदर ब्लाइंड स्पॉट्स नहीं होने चाहिए, ऐसे एरियाज नहीं होने चाहिए जहां पर बच्चे कुछ ऐसी शरारत करें तो बच्चे नॉर्मली स्टेयर्स पे करते हैं या उनको मालूम होता है कहाँ पर है जहाँ पर कोई उनको एडल्ट नहीं देख पा रहा। तो कोशिश कीजिए स्कूल ऐसा बनाइए कि किसी भी पॉइंट बच्चा जहाँ भी है उसको मालूम है किस कोई ना कोई एडल्ट उसको देख पा रहा है। सो सेफ्टी का सबसे पहले ध्यान रखना है। तो जो ट्रैफिक फ्लो है, सर्कुलेशन है, सेफ्टी है, सब चीज़ों का ध्यान रखते हुए आप अगर स्कूल डिजाइन करेंगे तो डेफिनेटली आपका school will become a very very good school. I hope this video से आपको कुछ न्यू uh, insights मिले, स्कूल का layout कैसे बनाना चाहिए। अगेन अगर आप फ्रेंचाइज लेने में इंटरेस्टेड हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर फोन कीजिए, अंडरस्टैंड कि आपको फ्रेंचाइज में क्या मिलेगा, क्या कॉस्ट आएगी, क्या आपको बेनिफिट होगा। Hundreds and hundreds of school owners हमारे फ्रेंचाइजीज हैं, तो अगर आप उनका भी बेनिफिट हो रहा है थर्टी ईयर्स से तो हो सकता है आपको भी बेनिफिट हो जाए। तो समझ लीजिए, अगर समझ, अगर लगता है कि अच्छा लगेगा तो I look look forward to welcoming to the Shemrock and Shenford family, और मैं आपके साथ क्लोजली बैठ के आपके स्कूल के layout प्लानिंग करूंगा। और अगर आप वैसे ही सीखना चाहते हैं कि आप एक सक्सेसफुल स्कूल कैसे चला सकते हैं तो मेरा वेबिनार ज्वाइन कर सकते हैं on A to Z of opening a successful school. सारा कुछ कवर करूंगा सिर्फ दो घंटे में, right from starting, investment, marketing, operation, सारी बातें करेंगे। So don't miss that. Again वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। नीचे दिए गए लिंक पे क्लिक करना है, रजिस्टर करना है। मेरे सोशल मीडिया चैनल्स सब नीचे डिस्क्रिप्शन में है, उन पे क्लिक कीजिए and join me, because the more you will learn, the more your school will earn. Wish you all the best. I hope this school, uh, this video was uh, useful to you. If it was, give it a thumbs up. और अगर फाइनली बताइए आपको इनमें से कौन सा layout सबसे अच्छा लगा, नीचे कमेंट्स में जरूर लिखना। So I love to hear that. और अगर कोई layout में मेरे से रह गया हो तो प्लीज वो भी मेंशन कीजिए, ताकि अगर कोई फ्यूचर में वीडियो देख रहा हो तो उनकी भी लर्निंग बेटर हो जाएगी, because the country needs lots and lots of good schools. अगर हम एजुकेशन से ही we can make a world a better place. So wish you all the best in your school project. This is Amol Arora signing off.